LibreOffice Base पर स्पोकन टिटोरियल में आपका इस्तक्वाल है इस टिटोरियल में हम सीखेंगे कि LibreOffice Base क्या है Base को इस्तमाल करने के लिए जुरूरी चीजें आप Base में क्या कर सकते हैं Relational Database की बुनियादी बातें नया Database बनाना, Table बनाना LibreOffice Base LibreOffice Suite के Database का Front End है Base Microsoft Access के मसावी है Base Free और Open Source Software है और इस्तमाल और तक्सीम के लिए मुफ्त है Base को इस्तमाल करने के लिए ज़रूरी चीजों को देखते हैं Microsoft Windows के लिए सिस्टम ज़रूरियात ये है Microsoft Windows 2000 Service Pack 4 या इससे आला XP, Vista या Windows 7 Pentium Compatible PC 1.5 GB दस्तियाब Hard Disk Space Ubuntu Linux के लिए सिस्टम की ज़रूरिया दरजेल है Linux Kernel Version 2.6.18 या इससे आला Pentium Compatible PC Windows और Linux दोनु की इनिस्टालेशन यानि तनसीब के लिए हमें 256 MB RAM की ज़रूरत है या 512 MB RAM की सला दी जाती है मुकमल निजाम की ज़रूरियात के लिए Libre Office वेब साइट पर जाएं आपको Java Run Time Environment नसब करने की भी ज़रूरत है जिसे आप दरजेल लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं मरकज में Free Java Download नामी सुर्ख बटन पर क्लिक करें एक बार फाइल डाउनलोड हो जाए इस पर डबल क्लिक करें और तनसीब के लिए हिदायात पर अमल करें चलिए Libre Office Base के Installation को देखते हैं अगर आपने Complete Installation Option के साथ Libre Office Suite पहले से ही नसब किया हुआ है तो आप अपनी सिक्रीन की बाएं तरफ सबसे नीचे Start Menu पर क्लिक करके Libre Office Base तक रसाई हासिल कर सकते हैं All Programs पर क्लिक करें और फिर Libre Office Suite पर क्लिक करें अगर आपने Libre Office Suite इंस्टाल नहीं किया है आप Official Website पर जाकर और डाउनलोड Libre Office नामी ग्रीन एरिया पर क्लिक करके Base नसब कर सकते हैं तफसिली हिदायात Libre Office Suite के पहले टिटोरियल में दस्तियाब है याद रखें नसब करते वक्त Base को इंस्टाल करने के लिए Complete Option का इस्तामाल करें चलिए अब अगले मौजू पर चलते हैं आप Libre Office Base में क्या कर सकते हैं Base में आप मुनजम डेटा जमा कर सकते हैं डेटा एंट्री कर सकते हैं और फॉरम का इस्तमाल करते हुए एदादो शुमार देख सकते हैं सवालात का इस्तमाल करते हुए मालूमात हासिल कर सकते हैं और प्रिंट के लिए तयार अच्छी रिपोर्ट बना सकते हैं बेस आपको डेटा बेसिस के इंतिजाम में मदद करता है जैसा कि आप जानते होंगे डेटा बेस डेटा, फॉर्म, सवालात और रिपोर्ट का ग्रुप है मसलन बेस का इस्तमाल गाहक की मालूमात के डेटा बेसिस का इंतिजाम करने के लिए किया जा सकता है सेल्स ओर्डर्स और इन्वाइस को ट्रैक करना, तालवे इल्मों की दरजाबंदी के डेटा बेसिस को संभालना या लाइबरेरी के डेटा बेस को बनाना चलिए अब डेटा बेसिस की कुछ बुनियादी बातों के बारे में सीखते हैं Database का data tables में जमा और मनजम रहता है. Tables में डेटा के अलग-अलग टुकडे rows और columns में जमा रहते हैं. इस तरह के database को relational database भी कहते हैं, जहां columns का इसतमाल करते हुए tables का तालुक एक दूसरे से होता है. लाइब्ररी के लिए sample database का इसतमाल करें. लाइबररी किताबों का मजमुआ हो सकता है और किताबें लाइबररी के अरकान को जारी की जा सकती है किताब में उन्वान, मुसनिफ, नाशिर, इशाद का साल और कीमत हो सकती है इन्हें खसूसियात या आउसाफ कहते हैं इसी तरह लाइब्ररी रुकुन का नाम, फोन नमबर और पता होता है और लाइब्ररी सिर्फ इसके अरकान को ही किताबें जारी करती है अब देखते हैं कि हम इस डेटा को रोज और कॉलम्स के इन्फरादी टेबल्स के तौर पर कैसे जमा कर सकते हैं हर किताब के बारे में मालूमात इसके आउसाफी कॉलम्स बनने के साथ बुक्स टेबल में जमा कर सकते हैं बुक टाइटल, ओथर, पब्लिशर, येर ओफ पब्लिकेशन और प्राइस हर किताब में फरक करने के लिए हम बुक आइडी नामी युनीक आइडी आइडेंटिफायर कॉलम्स भी जोड़ते हैं इस तरह हमारे पास इसी उन्वान की दो मुकमल तोर मुक्तलिफ किताबें हो सकती हैं इसी तरह मेंबर्स टेबल में कॉलम्स हो सकते हैं जैसे कि नेम और फोन और मख्सूस शिनाख्त या हर रुकन में फरक करने के लिए मेंबर आइडी और हम बुक्स इशूड नामी तीसरे टेबल में अराकीन को जारी की गई किताबों को ट्रैक कर सकते हैं ये टेबल बुक इशूड दे मेंबर, डेट अफ इशू, डेट अफ रिटर्न, एक्चुल डेट अफ रिटर्न, वैदर चेकड इन और नॉट का पता लगा लेगा इनमें डेटा शामिल करने के लिए हम इन टेबल्स में रिलेशन तश्कील दे सकते हैं अब ये हमें रिलेशनल डेटा बेस को मुनज़म करने में मदद करता है रिलेशनल डेटा बेस पर एडवांसिट मौजवात के लिए spoken-tutorial.org पर जाकर हमारे दीगर टेटोरियल्स मुलाखता करें तो चलिए अब लाइब्ररी नामी अपनी बेस के पहले डेटा बेस के साथ शुरुआत करते हैं नया डेटा बेस बनाने के लिए पहले बेस प्रोग्राम को ओपन करें सिक्रीन के सबसे नीचे बाएं तरफ विंडोज के स्टार्ट मेन्यू पर क्लिक करें अल प्रोग्राम्स पर क्लिक करें फिर लिब्रे आफिस स्यूट और फिर लिब्रे आफिस बेस पर क्लिक करें डेटा बेस विजर्ड नामी एक पॉप अप विंडोज ओपन होती है नया डेटा बेस बनाने के लिए नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करें दर्जेल विंडो में Finish के बटन पर क्लिक करें ये Save as विंडो ओपन करता है चुँके हम Library Database बना रहे हैं हम File Name Text Box में Library टाइप करेंगे और फिर Save के बटन पर क्लिक करें अब हम अंदर हैं अब डेटा को जमा करने के लिए Tables बनाएं नया टेबल बनाने के लिए बाएं जानिब डेटा बेस लिस्ट में Tables आइकन पर क्लिक करें दाएं तरफ टास्क लिस्ट में Create Table in Design View पर क्लिक करें ये दूसरा विंडो ओपन करता है यहां Field Name के नीचे पहले कॉलम में Book ID टाइप करें Field Type कॉलम पर जाने के लिए Tab की का इस्तमाल करें चूंकि Book ID हर किताब के लिए मुख्तलिफ नंबर होगा ड्रॉप डाउन फैरिस्ट में Field Type के तौर पर Integer मुन्तखब करें नीचे के सेक्शन में Field Properties तबदील करें Auto Value को No से Yes में तबदील करें ये Field अब हर किताब को मुनफरिद दोर पहचानेगा दूसरे अलफाज में इस Field को Primary Key भी कहते हैं Book ID Field के बाएं तरफ पीले सिंबल पर तवज्जा दें चलिए देखते हैं कि हम Field Names के लिए Field Types किस तरह मुन्तखब करते हैं Field Types, Text, Integer, Numeric, Decimal या Date हो सकते हैं Text का इस्तमाल इन Fields के लिए करें जिनमें आम मालूमात हों मसलन नाम, उन्वान, पता Integer, Numeric, Decimal का इस्तमाल इन Fields के लिए करें जिनमें सिर्फ Numbers शामिल हो सकते हैं मसलन Numeric का इस्तमाल कीमत की मालूमात वाले Fields के लिए और Integer का इस्तमाल साल के लिए करें अब बाकी fields बनाते हैं title, field type text, author, field type text, published year, field type integer, publisher, field type text, price, field type numeric, language को 5 और decimal places को 2 में तबदील करें, format example बटन पर क्लिक करें, ये field format विंडो ओपन करता है, category list से currency और format लिस्ट से INR मुंतखब करें, rupees 1234.00 मुंतखब करें, जिसमें 2 आशारिया points हैं, नोट करें कि 2 आशारिया नमबराथ समेथ पूरी लेंगित 5 है, ok बटन पर क्लिक करें, अब हमने books टेबल के लिए तमाम columns बना लिये हैं, अब टेबल को सेव करें, सेव आइकन पर क्लिक करें, जो file menu के नीचे है, टेबल नेम text box में books टाइप करें, नोट करें कि ये उसी मुकाम पर सेव हुआ है, जहां database library है, क्यूंकि tables database का हिस्सा हैं, और ok बटन पर क्लिक करें, अगले टेटोरियल में हम books टेबल में डेटा का इजाफा और members और books issued tables बनाएंगे, अब हम इस टेटोरियल के इखताम पर आ गए हैं, मुक्तसर में हमने दर्जेल बातें सीखी, लिब्रे आफिस बेस क्या है, बेस को इस्तमाल करने के लिए जरूरी चीजें, आप बेस में क्या कर सकते हैं, relational database की बुनियादी मालूमात, नया database बनाना, नया table बनाना, इस सिलसले का अगला टेटोरियल, tables और relationships है, सुपोकन टेटोरियल प्रोजेक्ट Talked at Teacher प्रोजेक्ट का हिस्सा है, जिसे हुकुमत हिंद के MHRD वजारत के कौमी खौंदगी मिशन ने ICT के जरिये हिमायत की है, इस प्रोजेक्ट की मावनत spoken tutorial.org ने की है, इस पर मज़ीद मालूमात दर्जे लिंक पर दस्तियाब है, इस टिटोरियल का तर्जमा और सदाबंदी मैंने यानि वजाहत अहमद ने की है, हमारे साथ शरीक होने के लिए बहुत शुक्रिया.